हेलो फ्रेंड्स, डहेलिया वैसे तो लो टेम्परेचर में फ्लावरिंग करता है, पर ये एक ऐसा प्लांट है जो आप इसको थोड़ा स्पेशल केयर करके मई जून तक भी फ्लावरिंग इसमें ले सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि इसकी लंबाई ज़्यादा होती है इस प्लांट की और ये बल्ब वाला पौधा है।
इसके कारण इसको थोड़ा सा अलग केयर करके लंबे टाइम तक इसमें फ्लावरिंग लिया जा सकता है। तो उस केयर में क्या-क्या करें, तो एक बार आपका विंटर वाला फ्लावरिंग तो ऑलमोस्ट अब इसमें ख़त्म होने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट आपके एक बार और फ्लावरिंग हो सकती है, साइज़ थोड़ा कम हो सकता है, भी काफ़ी हद तक flower इसमें दोबारा लिया जा सकता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम बेसिक काम कर लेते हैं। बेसिक काम में होगा कि जितने भी ड्राई flower है उसे निकाल दें, सूखी पत्तियां हैं उसको हटा दें, सूखी डंडियाँ अगर ब्रांच अगर सूख गया हो तो उसको भी हटा दें। उसके बाद जो है ऊपर से जो जिस ब्रांच में कली नहीं लगा हुआ है उसको फिर से कट कर दें, मतलब प्रूनिंग कर दें, हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं आप। जो पत्तियां थोड़ी पीली पड़ने लगी हैं, मतलब बड़ी हो गई, मैच्योर्ड हो गए, उन पत्तियों को भी हटा दें। जिसमें नई नई कलियां निकल रही हैं उस ब्रांच को कुछ मत करें। जो ब्रांच झुक रहा हो और नीचे की ओर लटक रहा हो, साइज इधर उधर हो गया हो, उनको सबको सेटल कर दे, बांध दें। विंटर में इसको आप पूरे सनलाइट में रखते होंगे, लेकिन इस टाइम इसकी जगह बदल दे, यहाँ पर प्लेस कर दे जहाँ सिर्फ तीन चार घंटे धूप ही मिले। और अगर छोटे गमले में लगा हुआ है तो आप डायरेक्ट ज़मीन पे ना रखें। मेरा जैसे बड़े गमले में लगा हुआ है तो मैं इसको डायरेक्ट ज़मीन में रख सकती हूँ, क्योंकि आ, नीचे से मिट्टी जब ऊपर की ओर गर्म होगी तो बहुत पूरा गर्म नहीं हो पाएगी, आधा ही गर्म हो पाएगी। हाँ, साइड से गर्म होगी तो, लेकिन मैं ज, उस जगह पर रखूँगी जहाँ पर हल्की धूप आती हो और सुबह की धूप आती हो। यानी हमें जो पूरी तरह से इसको धूप नहीं लगने देना है, धूप से इसको बचा। एक बात और, जब आप इसकी कटाई छटाई कर रहे हो तो नीचे से ये बल्बिस प्लांट होने की वजह से नए नए सूट्स भी निकालते रहता है, तो उस सूट्स को आप ज़रूर हटा दें, क्योंकि ये प्लांट की ग्रोथ को ख़राब कर देगा। विंटर में तो थोड़ा चल जाता है पर समर में बिल्कुल नहीं चल पाएगा। इस समय प्लांट थोड़ा स्ट्रेस में रहता है, ऊपर से आप इसको और लोड दे देंगे प्लांट को, और ज़्यादा वर्क करने के लिए दे देंगे अगर सूट्स को नहीं निकालते हैं तो। और अगर आपको लगे कि शायद ये प्लांट नहीं चल पाएगा कितना भी केयर करने के बाद भी, तो जब आप हार्ड प्रूनिंग इसकी करते हैं उसी समय वो जो कटिंग निकलेगा उस कटिंग को भी आप लगा दीजिए, ताकि अगर मान लीजिए ये पौधा आपका ख़राब हो भी जाए, नहीं भी फ्लावरिंग करे आगे चल कर के, तो आपका नया एक पौधा कम से कम तैयार हो जाएगा। एक या कई आप तैयार कर सकते हैं इससे, क्योंकि अभी है टाइम, मार्च में थोड़ा है टाइम, मार्च अप्रैल तक छाए में रखते हुए मिट्टी के पॉट में लगा करके नया पौधा आराम से तैयार कर सकते हैं। नया पौधा तैयार करने के लिए इस समय मिट्टी का पॉट ही लेना चाहिए, क्योंकि वो ठंडक बना के रखता है और बिल्कुल ठंडी जगह पे प्लेस करके रखिए, तभी सैपलिंग चल पाएगा, वरना सैपलिंग भी नहीं चल पाता है इस समय। और जब ये सब सारे काम हो जाए तो मिट्टी की कुड़ाई अच्छे से कर ले, खूब अच्छे से करके उसमें जो है आप कोई भी फंगिसाइड डाल दीजिए। अगर आप नेचुरल यूज करते हैं, जैसे मैं हमेशा ही हल्दी यूज करती हूँ तो हल्दी मैं खूब अच्छे से भर भर कर डालती हूँ कोई भी पौधे में, तो वो डाल दें। और अगर आप कोई दूसरा फंगिसाइड डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। नेचुरल चीज़ें यूज करने से होता है कि अगर थोड़ा क्वांटिटी इधर उधर हो भी जाता है तो मैनेज हो जाता है, मतलब नुकसान पौधों को नहीं करता है।
हल्दी इसलिए भी मैं ज़्यादा यूज करती हूँ क्योंकि मेरे पास ऑर्गेनिक घर का पिसा हुआ हल्दी काफ़ी होता है, इस वजह से मेरे लिए आसान भी होता है। जिस जिस फ्लोर पे मैं gardening करती हूँ सारे फ्लोर पे एक डब्बे में बंद करके हल्दी रखती हूँ, जहाँ ज़रूरत होता है वहाँ हर पौधे में डालती रहती हूँ।
एक बात का और ध्यान रखना है कि जब हम प्रूनिंग इसकी कर रहे हों तो नीचे से आप एक भी पत्ती को ना छोड़ें, सारी पत्तियों को हटा दें ताकि सॉइल से टच करके इसमें फंगस ना लग जाए। वैसे भी गर्मी के मौसम में इसमें पानी की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, पानी हमें काफ़ी डालना पड़ता है तो फंगस लगने का चांस होता है, इसलिए पत्तियां नीचे की ओर तो बिल्कुल आप ना रहने दें। हाँ, पानी इतना डालें कि हमेशा मिट्टी जो है थोड़ी भुरभुरी बनी रहे, ना ही बहुत ज़्यादा ड्राई हो और ना ही बिल्कुल ही पूरे टाइम गीला रहे। और फर्टिलाइज़र जो है हमेशा ही लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें, बहुत लाइट डालें और 20 से 25 दिन में एक बार डालें, 10 से 15 दिन में ना डालें या एक वीक में लोग डालते हैं उस समय तो बिल्कुल ना डालें। बस इतना केयर से आपका डहेलिया जो है पूरा मई और मिड जून तक तो आराम से चल जाएगा।